हेलो स्टूडेंट, आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। स्टूडेंट, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं bscnursing की और साथ में बात करने वाले हैं यूपी स्कॉलरशिप के बारे में। लाखों ऐसे स्टूडेंट हैं जो इस साल bscnursing और पारा मेडिकल का कोर्स करने वाले हैं और अभी तक उनका एंट्रेंस एग्ज़ाम भी नहीं हुआ है और यूपी स्कॉलरशिप के फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट है वो 30 नवंबर है। तो क्या वो लोग इस साल स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भर पाएंगे या फिर ये डेट और भी बढ़ेगी? मैं इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा, तो वीडियो को अंत तक देखना। बहुत से बच्चे हैं जो Atal Bihari Vajpayee Medical University का फॉर्म अर्थात सीईटी भरा हुआ है और उसका एंट्रेंस भी देने वाले हैं और उसके माध्यम से bscnursing में एडमिशन लेने वाले हैं। और बहुत सी ऐसी यूनिवर्सिटी हैं जैसे kgmu और UPUMS, SGPGI, JSVM medical college Kanpur, तो ये सारी यूनिवर्सिटी भी अपना एंट्रेंस कराती हैं और इनके भी अभी फॉर्म नहीं आए हैं। तो बहुत से बच्चे काफ़ी ज़्यादा समस्या समझ रहे हैं कि हमारे साथ होने वाली है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो स्कॉलरशिप पर ही निर्भर होते हैं और स्कॉलरशिप के माध्यम से ही वो अपनी आगे की पढ़ाई करते हैं। क्योंकि bscnursing की जो फ़ीस है वो बहुत ही ज़्यादा होती है, क्योंकि bscnursing की फ़ीस भी जमा करते हैं, उसके बाद मेस का भी चार्ज होता है और हॉस्टल का भी चार्ज होता है, तो काफ़ी ज़्यादा उनको फ़ीस पे करनी पड़ जाती है पूरे साल की। अगर स्कॉलरशिप मिल जाती है तो उनके लिए बहुत ही आ, आराम हो जाता है, क्योंकि जितनी उनकी फ़ीस पड़ती है तो सारी की सारी स्कॉलरशिप के माध्यम से उनको मिल जाती है, तो उनको फिर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होने वाली नहीं है। काफ़ी बच्चे हमारे पास कमेंट भी कर रहे हैं कि सर हम इस, इस बार स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल नहीं कर पाएंगे। तो चलिए हम बताते हैं क्या होने वाला है आगे। अभी आप देख सकते हो कि 30 नवंबर इसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट है, तो ये डेट अभी बढ़ाई जाएगी। कक्षा 9 और 10 के जो बच्चे हैं उनकी स्कॉलरशिप फॉर्म भरने की डेट नहीं बढ़ेगी, ये चीज़ आप क्लियर कर लीजिए। लेकिन जो कक्षा 11, 12 और पारामेडिकल bscnursing, इन सभी की स्कॉलरशिप फॉर्म भरने की डेट बढ़ाई जाएगी, 100% क्लियर है। पिछले साल का ही मैं आपको बता रहा हूँ, पिछले साल 10 जनवरी तक इस स्कॉलरशिप के फॉर्म भरे गए थे और इस साल भी 10 जनवरी तक स्कॉलरशिप के फॉर्म भरे जाएंगे। 100% क्लियर है दोस्तों। अभी 30 नवंबर लास्ट डेट है, लेकिन ये अभी बढ़ाई जाएगी 100%, 100% मैं बोल रहा हूँ, मेरी गारंटी है कि ये बढ़ाई जाएगी और 10 जनवरी तक स्कॉलरशिप के फॉर्म भरे जाएंगे। तो आपके लिए अच्छा ये होने वाला है कि अगर आपने अच्छे से पढ़ाई की है और एंट्रेंस दिया है और आपका जो रैंक होगी वो अच्छी आएगी तो आप फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग में हिस्सा ले पाओगे। तो आप 10 जनवरी से पहले अपनी काउंसलिंग करा पाओगे, क्योंकि काउंसलिंग भी लंबे समय तक चलने वाली है, क्योंकि थर्ड राउंड तक काउंसलिंग होती है, थर्ड राउंड तक तो काउंसलिंग लंबे समय तक चलती है। तो अगर आप फर्स्ट फर्स्ट अर्थात कि फर्स्ट काउंसलिंग में ही आपका एडमिशन हो जाता है तो आप स्कॉलरशिप का फॉर्म आराम से फिल कर पाओगे। अगर सेकेंड सेकेंड तक तो हो सकता है चांस मिल जाए, क्योंकि 10 जनवरी तक तो स्कॉलरशिप की डेट जाना ही जाना, हर साल लगभग जाती है। 10 जनवरी तक नहीं जाती है तो 30 दिसंबर तक लगभग हर साल, कितने भी साल का उठाकर आप देख लीजिए, 30 दिसंबर तक स्कॉलरशिप की डेट जाती थी। पिछले साल 10 जनवरी तक गई थी क्योंकि कोरोना था, और इस साल भी जाएगी। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि इस साल अर्थात अगले साल यूपी में इलेक्शन होने वाला है, तो सरकार भी अर्थात यूपी गवर्नमेंट भी नहीं चाहेगी कि कोई भी बच्चा यूपी स्कॉलरशिप से वंचित रह जाए। तो इसलिए आपको स्कॉलरशिप फॉर्म भरने की डेट मिलेगी, 10 जनवरी तक जाएगा, क्योंकि अगर ये लोग डेट नहीं बढ़ाएंगे तो समाज कल्याण विभाग में क्या होगा, बच्चे धरना प्रदर्शन करेंगे, बहुत बच्चा जाएगा धरना प्रदर्शन के लिए, तो सरकार को ऑटोमेटिक फिर इसकी डेट बढ़ानी होगी, क्योंकि डेट बढ़ाएंगे नहीं तो लाखों ऐसे बच्चे अभी हैं जो स्कॉलरशिप से वंचित रह जाएंगे। और अभी क्या है कि नीट नीट का जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी भी काउंसलिंग कंप्लीट नहीं हुई, तो नीट के बच्चे भी बहुत सारे जो हैं फॉर्म भरेंगे, तो इसलिए डेट तो बढ़ना ही बढ़ना, तो 10 जनवरी तक इसकी डेट जाएगी, ये चीज़ क्लियर है दोस्तों। और कोई सवाल है तो कमेंट करना, मैं उसका भी रिप्लाई दे दूँगा।